हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी अच्छे ही होंगे। तो आज हम मॉक टेस्ट 242 लेके आए हैं और ये gk gs से संबंधित होंगे, तो आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस घटना की प्रतिक्रिया के रूप में भारत छोड़ो आंदोलन शुरू किया गया था? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, मॉडर्न हिस्ट्री से संबंधित। ऑप्शन में दे रखा है Simon commission, Cripps mission, Wavell योजना, कैबिनेट मिशन। तो पहले हम इसका आंसर बता देते हैं, उसके अलावे उसके बाद हम बताएंगे इस प्रश्न से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट प्रश्न बनेंगे उन सभी को, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा option B, Cripps mission. Cripps mission के प्रतिक्रिया के बाद भारत में भारत छोड़ो आंदोलन शुरू हुआ था। यह मिशन है क्या, कब आया था, इसका अध्यक्ष क्या था, सभी बातों को जानेंगे। तो पहले हम हेडिंग देते हैं क्या, क्रिप्स मिशन। यहीं पे देते हैं क्रिप्स मिशन। क्रिप्स मिशन पहला पॉइंट बनेगा कि क्रिप्स मिशन भारत कब आया था। क्रिप्स मिशन भारत कब आया था? तो यह आया था मार्च 1942। इस भी याद रखिएगा, 1942 में आया था। दूसरा प्रश्न बनेगा, इसका अध्यक्ष कौन था? Stafford Cripps. Stafford Stafford Cripps था क्रिप्स मिशन का अध्यक्ष। कब आया था? 1942। इसका उद्देश्य यही था कि द्वितीय विश्व युद्ध में भारत का साथ चाहता था। कौन? इंग्लैंड जो था वो भारत का साथ चाहता था द्वितीय विश्व युद्ध में। तब उसको भेजा किसको? स्टेफोर्ड क्रिप्स को, क्रिप्स मिशन लेके कहाँ? भारत में। और इसी के विरोध में भारत में भारत छोड़ो आंदोलन को शुरू किया गया था। तो इसको आपको याद रखना है, कब आया था? 1942। और इसका अध्यक्ष कौन था? स्टेफोर्ड क्रिप्स। और उस समय जो सरकार था विंस्टन चर्चिल का था। इंग्लैंड में किसका सरकार था? विंस्टन चर्चिल का। और उसके सरकार में ये जो स्टेफोर्ड क्रिप्स था ये श्रम मंत्री था। कौन सा मंत्री था? श्रम मंत्री था। तो जितने भी बोले ना इंपॉर्टेंट पॉइंट बनेंगे हम सबको बताएंगे। तो उस समय इंग्लैंड में सरकार किसका था? विंस्टन चर्चिल का। किसका था? Winston Churchill. और विंस्टन चर्चिल के सरकार में स्टेफोर्ड क्रिप्स श्रम मंत्री थे। तो सारे फैक्ट को याद रखना है। तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो गया। भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ था? भारत छोड़ो आंदोलन, इसको अगस्त क्रांति भी बोलते हैं। भारत छोड़ो आंदोलन, इसी में महात्मा गांधी जी के द्वारा करो या मारो का नारा दिया गया था। कब हुआ था? 8 अगस्त 1942। करो या मरो का नारा भी महात्मा गांधी जी के द्वारा गया था, do and die, करो या मरो, किसके द्वारा? महात्मा गांधी जी के द्वारा। इसको भी आपको याद रखना है। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है, शिव कुमार शर्मा किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। शिव कुमार शर्मा का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? ऑप्शन में देखा सितार, सितार से है पंडित रविशंकर। पंडित रविशंकर का संबंध किससे है? पंडित रविशंकर का संबंध सितार वादक से। नया पेज आ गया।
पंडित रविशंकर का संबंध किससे है? सितार वादक, सितार से है। बांसुरी का संबंध और तबला, तबला का जाकिर हुसैन, जाकिर हुसैन। अब बांसुरी हरिप्रसाद चौरसिया, हरिप्रसाद चौरसिया, हरिप्रसाद चौरसिया का संबंध किससे है? बांसुरी से है। तो एक ही ऑप्शन बच गया, ऑप्शन बी संतूर। तो शिव कुमार शर्मा का संबंध किससे है? संतूर से है। याद रखिएगा, प्रश्न बहुत बार जब पूछा गया है। शिव कुमार शर्मा एक है भजन सोपोरी, भजन सोपोरी का भी संबंध किससे है? भजन सोपोरी का संबंध संतूर वादक से है। शिव कुमार शर्मा का भी संबंध संतूर वादक से है। तो सारे प्रश्न को याद रखना है आपको। सितार से संबंधित पंडित रविशंकर, संतूर, भजन सोपोरी, शिव कुमार शर्मा दोनों का संबंध संतूर से है। हरिप्रसाद चौरसिया बांसुरी, जाकिर हुसैन तबला। ये बहुत ही महत्वपूर्ण नाम था जहाँ से प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं, उसी को हम बता दिए। वैसे तो बहुत सारे नाम हैं। प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन ब्रह्म समाज के संस्थापक थे? पता ही होगा आप लोग, ब्रह्म समाज के संस्थापक राजा राम मोहन राय। नया पेज बार बार आ जाता है। तो ब्रह्म समाज, हाँ, तो दयानंद सरस्वती नहीं होगा क्योंकि आर्य समाज के संस्थापक थे दयानंद सरस्वती। वेदों की ओर लौटा का नारा दयानंद सरस्वती। प्रश्न बोला गया कि ब्रह्म समाज, आर्य समाज नहीं ब्रह्म समाज, तो रनाडे नहीं होगा, केशव चंद्र सेन भी नहीं होगा। इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा राम मोहन राय। तो राम मोहन राय को राजा को उपाधि अकबर द्वितीय के द्वारा दिया गया था। तो राजा राम मोहन राय के द्वारा ही ब्रह्म समाज का स्थापना किया गया था। इसको आपको याद रखना है। कब? तो 1828 में ब्रह्म समाज की स्थापना 1828 में, और 1829 में इसी का प्रयास से लॉर्ड विलियम बेंटिक के द्वारा सती प्रथा का अंत किया गया था। तो इसको भी आपको याद रखना है। प्रश्न है, एक वस्तु 1000 हर्ट्ज पर कंपन कर रही है, उत्पन्न ध्वनि की आवर्तकाल कितना होगा? आवर्तकाल टी बराबर क्या होता है फॉर्मूला? वन बाय एफ। ये फ्रीक्वेंसी जो आवृत्ति होता है उसका व्युत्क्रमानुपाती होता है आवर्तकाल। तो यहाँ से आपको टी निकालना है, आवर्तकाल निकालना है। तो वन बाय एफ का मान फ्रीक्वेंसी कितना दिया आवृत्ति? 1000, तो वन बट्टे एक हज़ार। तो जब इसको भाग कीजिएगा तो यहाँ क्या आएगा, तीन जीरो है, तो zero point zero zero one इतना सेकेंड। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए। याद रखिएगा, 1000 हर्ट्ज पर कंपन कर रही है तब उसका आवर्तकाल जो होगा ध्वनि का वो zero point zero zero one second. इसका आंसर ऑप्शन ए। कैसे हुआ ये फॉर्मूला आपको आप याद रखना है। टी बराबर आवर्तकाल बराबर होता है, दूसरा कलर लेते हैं, आवर्तकाल बराबर होता है वन बाय एफ यानी कि फ्रीक्वेंसी। ये आवर्तकाल फ्रीक्वेंसी का क्या होता है, व्युत्क्रमानुपाती होता है, समानुपाती नहीं व्युत्क्रमानुपाती। इस फॉर्मूला को याद रखिएगा।
नेक्स्ट है त्रिपक्षीय संघर्ष का हिस्सा है। ये तो हिस्ट्री से संबंधित बहुत ही अच्छा प्रश्न है कि त्रिपक्षीय संघर्ष का हिस्सा कौन है। त्रिपक्षीय संघर्ष ऑप्शन में दिया राष्ट्रकूट पाल चोल, गुर्जर प्रतिहार राष्ट्रकूट पाल, गुर्जर प्रतिहार राष्ट्रकूट चोल, चाहमान चौहान चोल। तो आप याद रखिएगा, रट लीजिएगा, गुर्जर प्रतिहार किसके बीच था त्रिपक्षीय संघर्ष और जीता कौन था इसके बारे में जानेंगे। तो गुर्जर प्रतिहार राष्ट्रकूट पाल, गुर्जर प्रतिहार राष्ट्रकूट पाल, इन्हीं तीनों के बीच त्रिपक्षीय संघर्ष हुआ था। इसमें विजयी रहा था गुर्जर प्रतिहार, गुर्जर प्रतिहार याद रखिएगा। तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो गया। इसको आपको रट लेना है कि त्रिपक्षीय संघर्ष गुर्जर प्रतिहार राष्ट्रकूट पाल। आप कंफ्यूज हो जाते हैं चोल पे कहीं, तो याद रखिएगा पाल है, राष्ट्रकूट है, गुर्जर प्रतिहार है। नेक्स्ट, मौलिक कर्तव्य संविधान के किस संशोधन द्वारा जोड़े गए थे? पता होगा मौलिक कर्तव्य किस देश से? यूएसएसआर से, सोवियत संघ रूस से। मूल संविधान में मौलिक कर्तव्य फंडामेंटल्स जो ड्यूटी ड्यूटीज थे मूल संविधान में जीरो था। वर्तमान में प्रेजेंट प्रेजेंट में कितना है मूल कर्तव्य? ग्यारह है। दस जोड़े थे, फिर ग्यारहवां जोड़ा गया था छियासवां संविधान संशोधन दो हज़ार दो के तहत। जो दस जोड़े गए थे मौलिक कर्तव्य मतलब किस संविधान संशोधन के तहत जोड़े गए थे वो आपको बताना है। ऑप्शन में दिया बयालीसवां, चौवालीसवां, बावनवां, इकसठवां। तो इसका आंसर आप सबको पता होगा, ऑप्शन ए हो जाएगा। बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी भी याद रखिएगा, उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था। इसी के तहत भारत में मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया था दस और वर्तमान में ग्यारह है। और चौवालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के तहत संपत्ति के अधिकार को हटाया गया था। बावनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी के तहत दल बदल कानून हुआ था और इकसठवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ उनसठ के तहत वोट डालने की जो आयु है इक्कीस वर्ष से घटाकर अठारह वर्ष कर दिया। तो सारे फैक्ट को आपको याद रखना है, जितना हम बोल रहे हैं उतना को। वीडियो अच्छा लग रहा है तो एक लाइक भी कर दीजिएगा। प्रश्न है कि इनमें से कौन सा भारतीय राज्य भूटान के साथ सीमा नहीं बांटता है, यानी भूटान से सीमा नहीं लगता है। किस भारतीय राज्य का जो सीमा है, बॉर्डर है, वो भूटान से नहीं लगता है। जिससे मान लीजिए हम भारत यहाँ बनाए, ये मान लीजिए भारत है, ठीक है, भूटान तो यहाँ पे है, तो भूटान का संबंध किससे किससे लगेगा? अरुणाचल प्रदेश, यहाँ असम, यहाँ सिक्किम, इधर इधर जाएगा पश्चिम बंगाल। तो चार राज्य का सीमा लगता है भूटान से, किससे किससे? अरुणाचल प्रदेश, असम, सिक्किम, पश्चिम बंगाल, ये चारों राज्य का सीमा भूटान से लगता है। लेकिन सिक्किम से लग सिक्किम का सीमा लगता है, अरुणाचल प्रदेश का भी लगता है और किसका, असम का भी लगता है। बिहार का लगेगा? भूटान का जो सीमा है वो बिहार से नहीं लगेगा। इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा बिहार। क्या होगा? बिहार, आपको याद रखना है। तो प्रश्न नहीं बोला गया था कि भूटान जो है का जो सीमा किस राज्य से नहीं लगता, बिहार का अपना जो बिहार है उसका बॉर्डर भूटान से नहीं लगता है। किसके साथ लगता है वो बता दिए, अरुणाचल प्रदेश, असम, सिक्किम, पश्चिम बंगाल। प्रश्न है भारतीय संविधान के किस भाग का संबंध पंचायत से है? भाग दो में क्या है? मौलिक कर्तव्य है।
मौलिक कर्तव्य है ना भाग दो में, मौलिक कर्तव्य नहीं है, क्या है? भाग दो में नागरिकता है, भाग दो में नागरिकता है। भाग तीन में मौलिक कर्तव्य, भाग तीन में क्या है? मौलिक नागरिकता कहाँ से आ गया? रुकिए, भाग दो में नागरिकता है, भाग तीन में है मौलिक कर्तव्य। मौलिक कर्तव्य है, मौलिक अधिकार है। आज क्या हो गया हमको? मौलिक अधिकार ना, फंडामेंटल राइट्स। भाग तीन में फंडामेंटल राइट्स है, मौलिक अधिकार। भाग दो में है नागरिकता। भाग चार में है डीपीएसपी, राज्य के नीति निर्देशक सब डीपीएसपी। तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा भाग नौ। भाग नौ में पंचायत का संबंध भाग नौ से है, याद रखिएगा। भाग नौ का संबंध पंचायत से है। सबसे बड़ा भाग भाग पाँच। भाग दो में है क्या? नागरिकता। भाग तीन में मौलिक अधिकार। भाग चार में डीपीएसपी, राजकीय नीति निर्देशक तत्व। नेक्स्ट है कि कौन सा विटामिन बी समूह से संबंधित नहीं है? कौन सा विटामिन बी समूह से संबंधित नहीं है? राइबोफ्लेविन, विटामिन बी टू, ये तो बी समूह से संबंधित है। निकोटिन अम्ल, नियासिन, ये बी थ्री, ये भी सही है, बी थ्री। और साइनोकोबालामिन, ये विटामिन बी बारह है, यानी ये तीनों बी समूह से संबंधित है। लेकिन टेकोफेरॉल ये बी समूह से संबंधित नहीं है। टेकोफेरॉल विटामिन ई, ई का रासायनिक नाम है टेकोफेरॉल, तो ये अलग हो गया ना, तो ये तीनों सेम है लेकिन ये अलग था, इसलिए इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा टेकोफेरॉल। तो ये इसका लास्ट प्रश्न है, इस प्रश्न का आंसर को आप लोग को कमेंट बॉक्स में देना है, ठीक है। हम दे दिए, अब आपको इसका आंसर को कमेंट बॉक्स में देना है, देखते हैं कौन कौन देता है, ठीक है। प्रश्न ये है कि पृथ्वी की बाहरी परत क्या कहलाती है? जलमंडल, समताप मंडल, वायुमंडल, स्थलमंडल, जो भी होगा इसका आंसर को आप लोग को कमेंट बॉक्स में देना है। तो फ्रेंड्स आज का प्रश्न बस यहीं तक था, सारे प्रश्नों को विद कॉन्सेप्ट के साथ बता दीजिए। आपको वीडियो अच्छा लगा तो मेरा वीडियो को लाइक कीजिए तथा मेरा यूट्यूब चैनल Crazy Gs Adda को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी हिट कर दीजिए ताकि हर एक लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत आप तक पहुंच जाए। Thanks for watching video, धन्यवाद। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।